All right, once again you are watching MGSU videos and मैं मोहित। हम बात कर रहे थे photochemistry के सीरीज़ की। तो photochemistry की सीरीज़ में आज आ रहा है हमारे पास में सेकंड वीडियो। तो ये जो photochemistry का सेकंड वीडियो है, ये हमारा जो हेडिंग आपने ऑलरेडी थंबनेल पे देख ली है, और थंबनेल पे देखने के बाद मैं एक बार फिर से बता देता हूँ कि आज हम बात करने वाले हैं types of excitation. Okay, types of excitation की बात करेंगे। इजी है, मुश्किल नहीं है, ध्यान रखना, क्योंकि इस types of excitation के अंदर हम जैसे कि जानते हैं कि excitation किसका होगा, बिल्कुल ऑब्वियस सी बात है, इलेक्ट्रॉन का excitation होगा। इलेक्ट्रॉन जो होगा वो एक्साइट करेगा, उत्तेजित होगा। उत्तेजित कहाँ से कहाँ होगा, सबसे पहला क्वेश्चन ये भी आ रहा होगा आपके मन में। तो मैं आपको बता देता हूँ कि इलेक्ट्रॉन का जो उत्तेजन होगा, जो उत्तेजित होगा, वो पहले भी बताया था, एक बार दोबारा बता देता हूँ। बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल से जंप करके वो कहाँ जाएगा, एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में। देखिए एक बार फिर से एक चीज़ बता देता हूँ जो याद करने वाली थी कि ये जो बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है और एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है, ये एमओटी के वीडियो में पहले मैंने बताया है, तो वहाँ से आप एक बार दोबारा देख लेना ताकि आपको ध्यान लग जाए कि बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल क्या है और एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल क्या है। ओके, तो अब यहाँ से क्या होता है कि जो हमारा इलेक्ट्रॉन होता है, ये इलेक्ट्रॉन जंप करके कहाँ चला जाता है, एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल के अंदर चला जाता है। ओके, तो यहाँ पर ये जो जंप होता है ये सीधा सीधा तो हो नहीं सकता, किसकी मदद से होगा ये जंप? बिल्कुल सही बता रहे हैं आप, ये जंप होगा with the help of energy. ये एनर्जी जो होगी ये यहाँ पर ऐड हो रही है, एनर्जी इसको मिल रही है, किसको मिल रही है, इलेक्ट्रॉन को मिल रही है। और एनर्जी को हम जानते हैं, एनर्जी को हम कैसे लिखते हैं, एच न्यू। कौन सी है ये, सनलाइट वाली एनर्जी बोल सकते हैं ना, क्योंकि photochemistry की बात करें तो फोटोन की बात करेंगे। ओके, और हमने इसी फॉर्मूला को लास्ट क्लास में थोड़ा सा एकदम डिटेल से और लिखा था कि ई बराबर क्या क्या हो सकता है, एच सी अपॉन में लैम्डा। ओके, तो एक चीज़ और बता देता हूँ आज यहाँ पे, मैंने भी ये सीख ली तो मेरा फ़र्ज़ बनता है कि मैं आपको भी बता दूँ कि एच सी अपॉन में लैम्डा जो होता है ना, तो ये जो वन अपॉन में लैम्डा होता है इसे आप न्यू बार भी कहते हैं। तो वन अपॉन लैम्डा क्या कहते हैं? न्यू बार। तो हमारे पास में एक नया फॉर्मूला भी बन सकता है ना, क्या बन सकता है? E is equal to H C nu bar. Okay, तो ये जो एच सी न्यू बार है ये हमारे पास में एक नया फॉर्मूला आ गया, ई बराबर एच न्यू का। इस न्यू बार को आप क्या बोलते हैं? न्यू बार जो है नया इंट्रोड्यूस हुआ है हमारे पास में, इसको हम बोलते हैं वेव नंबर। ओके, तो ये क्या कहलाता है हमारा? वेव नंबर कहलाता है, जो वन अपॉन लैम्डा होता है। ठीक है, तो वन अपॉन लैम्डा को अपन ने न्यू बार लिख दिया यहाँ पे। चलो ये बात तो होगी क्लियर। एक और अब अपनी बात करते हैं कि बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल से इलेक्ट्रॉन जंप करके कहाँ चला जाएगा? एंटी बॉन्डिंग के अंदर। लेकिन ये टाइप होते हैं अलग अलग। भाई एनर्जी जो होती है वो जब आप कम और ज़्यादा करते हैं तो वहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन अवेलेबल होते हैं वो इलेक्ट्रॉन कम और ज़्यादा एनर्जी लेवल में जा सकते हैं। देखो ये ऐसे मैसी हो जाएगा, लेकिन मैं आपको बहुत ईजी वे में समझा दूंगा। चलो यहाँ से शुरू करते हैं। देखो सबसे पहले आपको क्या पता होना चाहिए आज के इस क्लास के अंदर, आपने पहले पढ़ा होगा लेकिन एक बार थोड़ा सा दोबारा बता दूंगा। सिग्मा बॉन्ड के बारे में पता है? सिग्मा बॉन्ड, जिसमें सिग्मा बॉन्ड होता है वहाँ पे सिग्मा इलेक्ट्रॉन होते हैं, जहाँ पे पाई बॉन्ड होता है वहाँ पे पाई इलेक्ट्रॉन होते हैं। और एक और तीसरा मैं बोल रहा हूँ यहाँ पे एन। एन का मतलब क्या है? नॉन बॉन्डिंग, जो इलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेट नहीं करते, या फिर हम इसे बोल सकते हैं एन को लोन पेयर बोल सकते हैं ना, कि लोन पेयर के जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो आ सकते हैं, इसके अंदर काउंट हो सकते हैं। ठीक है, तो हमारे पास में तीन तरह की चीज़ें आ गई, सिग्मा, पाई और N. Sigma electron, pi electron and non bonding के इलेक्ट्रॉन्स। अब अपन बात करने वाले हैं इनके excitation की, भाई इनकी उत्तेजना कहाँ से कहाँ तक हो सकती है। ठीक है, तो अब इसके excitation को बताने के लिए मैं एक छोटा सा यहाँ पे चार्ट टाइप बनाऊंगा। ये वीडियोस पर्टिकुलरली ऐसे है कि आपको अपने फ़ोन को एक हाथ में पकड़ना है और साथ में अपने पेज के ऊपर इसको नोट डाउन भी करते रहना। जैसे जैसे मैं लिख रहा हूँ वैसे वैसे आप साइड में लिखते रहो, ताकि आपके लिए भी आसान रहेगा, आपके लिए मेमोरी में भी अच्छा हो जाएगा। ओके, तो सबसे पहले हम यहाँ पे लिख देते हैं नीचे आ, सिग्मा लिख देते हैं। ओके, तो यहाँ पे अपन रख देते हैं सिग्मा। सिग्मा का जस्ट अपोजिट क्या होगा? अगर भाई इसकी हाई एनर्जी कौन सी हो जाएगी, इसकी एक्टिवेटेड स्टेट या उत्तेजित स्टेज कौन सी होगी इसकी? सिग्मा स्टार। ओके, तो सिग्मा की कौन सी होगी? Sigma star. अब एक और आगे बात करेंगे अपन, यहां पर मैं ले लेता हूं एन ले लूं। एन का मतलब क्या हो गया? नॉन बॉन्डिंग के इलेक्ट्रॉन, नॉन बॉन्डिंग के। अब नॉन बॉन्डिंग का अपोजिट कुछ नहीं होगा, नॉन बॉन्डिंग का एन स्टार नहीं होगा। ठीक है, नॉन बॉन्डिंग मतलब इलेक्ट्रॉन है अपने पास में जो बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट नहीं कर रहे, बट वो एक्साइट हो सकते हैं। कौन से स्टेज में होंगे वो? सिग्मा स्टार और जो हमारा एक और आगे बनेगा पाई स्टार, उसके अंदर होगा। ठीक है, अपन डिस्कस करेंगे अभी। तो एक और मैं अगला ले लेता हूँ, यहाँ पे पाई ले लूँ।
पाई। पाई का अपोजिट क्या होगा? पाई स्टार हो जाएगा। ओके, ये चीज़ भी आ गई अपने को समझ में। एक और जो एन वाले जो है ना, ये एन वाला देखो, एन सिग्मा स्टार में भी जा सकता है और एन पाई स्टार में भी जा सकता है। तो पहली बात तो मैंने एक चीज़ यहाँ पे गलत क्या कर दी है कि यहाँ पर इसको और इसको दोनों को सेम एनर्जी लेवल बना दिया, जो कि गलत है। सेम एनर्जी लेवल में थोड़ी होगा ये, एनर्जी लेवल सेम नहीं होगा, इसलिए हमें इसको दोबारा से सही करना पड़ेगा। सही हम कैसे करेंगे? मिटाकर। तो इसको हम सही कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर हम मान लेते हैं एन है, नॉन बॉन्डिंग के इलेक्ट्रॉन है। ओके, ये हो गया हमारे पास में नॉन बॉन्डिंग के इलेक्ट्रॉन यहाँ पर, और जो हमारे पास में सिग्मा है, सिग्मा से अपन थोड़ा सा ऊपर बना देंगे हम पाई को। ओके, तो पाई का अपोजिट क्या हो जाएगा? पाई स्टार। पाई का अपोजिट हो गया पाई स्टार। ओके, अब एक चीज़ और देख लेते हैं, जो एन वाले ना, एन का एक और ट्रांजिशन होता है जो मैं आपको बताने वाला हूँ आज। एन का दोबारा एक और ट्रांजिशन देखेंगे। तो देखो हमारे पास में चार तरह के ट्रांजिशन आ रहे हैं अभी, कौन कौन से अभी दिखाता हूँ मैं आपको, बताता हूँ। सबसे पहला ट्रांजिशन देखो, सिग्मा से सिग्मा स्टार। इसको एनर्जी बहुत ज़्यादा चाहिए ना, बहुत ज़्यादा गैप है एनर्जी का। देखो एनर्जी का गैप कितना है, एरो कितना लंबा बना, एनर्जी का गैप बहुत ज़्यादा है, तो यहाँ पर क्या इसको बहुत ज़्यादा एनर्जी चाहिए। ओके, तो सबसे ज़्यादा एनर्जी किसको चाहिए? सिग्मा से सिग्मा स्टार वाले में। तो यहाँ पर अपन लिख देते हैं ये ट्रांजिशन कौन सा है, सिग्मा से सिग्मा स्टार ट्रांजिशन है। ओके, सेकंड दूसरे की बात करेंगे अपन। दूसरे वाला है हमारे पास में एन से सिग्मा स्टार। ओके, ये भी कहाँ जा रहा है? एन से सिग्मा स्टार में ही जा रहा है। तो दूसरा ट्रांजिशन कौन सा हो गया हमारे पास में, यहाँ पे अपन लिख देते हैं एन से सिग्मा स्टार ट्रांजिशन हो गया। आगे दो ट्रांजिशन समझ में। अब तीसरा ट्रांजिशन कौन सा देख लो, अब तो बता ही सकते हैं अपन आप भी, है ना। तीसरा ट्रांजिशन है पाई से पाई स्टार, तो तीसरा ट्रांजिशन आ गया पाई से पाई स्टार। ओके, तो ये हो गए तीन ट्रांजिशन। एक चौथा ट्रांजिशन और बच गया एन वाला, तो इसको भी लिख देते हैं अपन, ये आ गया एन से पाई स्टार। ठीक है, तो इसको भी अपन यही लिख देते हैं, ये आ जाएगा हमारे पास में एन से पाई स्टार। तो देखो हमारे पास में हो गए चार तरह के ट्रांजिशन। सबसे पहला सिग्मा से सिग्मा स्टार, दूसरा एन से सिग्मा स्टार, तीसरा पाई से पाई स्टार, चौथा एन से पाई स्टार। चार तरह के ट्रांजिशन आ गए। किस किसमें होते हैं ये ट्रांजिशन भाई, कौन से मॉलिक्यूल्स में होते हैं? अब जिसमें जो बॉन्ड होगा ना उसमें वही ट्रांजिशन होगा। कैसे? सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसकी, सिग्मा से सिग्मा स्टार। सिग्मा बॉन्ड किसमें होते हैं? एल्केन्स, सिंगल बॉन्ड वाले जो होते हैं उनमें होगा। तो एल्केन जो होते हैं उनमें कौन सा ट्रांजिशन होगा? सिग्मा से सिग्मा स्टार ट्रांजिशन होगा। इनके लिए एनर्जी क्या चाहिए? सबसे ज़्यादा एनर्जी चाहिए। तो अगर एनर्जी का ऑर्डर देखें तो अपन सबसे ज़्यादा एनर्जी किसको चाहिए? सिग्मा से सिग्मा स्टार वाले को एनर्जी चाहिए। दूसरा सेकंड आ रहा है हमारे पास में एन से सिग्मा स्टार। एन से सिग्मा स्टार में देखो जिसके पास में एन का मतलब नॉन बॉन्डिंग के इलेक्ट्रॉन, नॉन बॉन्डिंग के इलेक्ट्रॉन का मतलब इसमें नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन हो। फॉर एग्जाम्पल ऑक्सीजन होता है ना, ऑक्सीजन के ऊपर लोन पेयर होता है, तो उसके पास में क्या है, नॉन बॉन्डिंग के इलेक्ट्रॉन है, वो ट्रांजिशन कर सकते हैं एन से सिग्मा स्टार में। दूसरा नाइट्रोजन भी हो सकता है। और मैं एग्जांपल ले लेता हूँ आपके सामने, OH जो होते हैं अपने पास में कौन हो गए, एल्कोहल जो हो गए। एक और एग्जांपल ले लेते हैं NH2 यानी कि एमीन जो है उनके अंदर। फिर आपके पास में ईथर, ROR, ऐसे बहुत सारे हैं जिसके अंदर नॉन बॉन्डिंग के इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट हो, नॉन बॉन्डिंग के इलेक्ट्रॉन जिसमें प्रेजेंट हो। अब देखो यहाँ पर क्या है नॉन बॉन्डिंग के, ऑक्सीजन के ऊपर दो लोन पेयर होते हैं, ये रहे। नाइट्रोजन के ऊपर एक लोन पेयर होता है, यहाँ पर भी ऑक्सीजन है, इसके ऊपर भी लोन पेयर प्रेजेंट है, यहाँ पर नाइट्रोजन है, इसके ऊपर भी लोन पेयर है, यहाँ पर ऑक्सीजन है, इसके ऊपर भी लोन पेयर है, और नॉन बॉन्डिंग के इलेक्ट्रॉन जो जिसके ऊपर लोन पेयर होगा वहाँ पे वो चीज़ पाई जाएगी। ओके, यहाँ पर भी ऑक्सीजन के ना दो होंगे ना, ये लो, होगी बात समझ में। तो ये हमें बात आगे समझ में कि किसके अंदर एन से पाई स्टार ट्रांजिशन होगा, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, अल्कोहल, एमीन और ईथर, जिसके अंदर नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट हो। अब बात कर लेते हैं पाई से पाई स्टार ट्रांजिशन किसमें होगा, जिसके अंदर पाई बॉन्ड होगा उसके अंदर होगा। तो पाई बॉन्ड किसमें होगा, पाई बॉन्ड वाला हम देख लेते हैं। पाई बॉन्ड होंगे हमारे पास में, एल्केन के अंदर सिंगल बॉन्ड होता है तो एल्कीन के अंदर क्या होगा, पाई बॉन्ड होगा। तो एल्कीन जो होते हैं उनके अंदर क्या होता है, पाई से पाई स्टार ट्रांजिशन होता है। इसके बाद में अगर आप देखें कीटोन में, कीटोन में भी पाई से पाई स्टार ट्रांजिशन। इसके बाद में एल्डिहाइड भी आ सकते हैं इसके अंदर, एल्डिहाइड, और हमारे पास में एस्टर भी आ सकते हैं, एस्टर भी आ सकता है।
ठीक है, तो R C O O R, ester भी आ सकते हैं इसके अंदर। ओके, तो ये चार आ गए हमारे पास में। किसके अंदर पाई से पाई स्टार हो सकता है? एल्कीन में, कीटोन में, एल्डिहाइड में और एस्टर में। चलो अब एक और चीज़ देखते हैं हम आगे, एन से पाई स्टार ट्रांजिशन किसमें होगा? देखो ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, ध्यान देना इसमें कि एन से पाई स्टार होता है, एल्डिहाइड में भी होता है, कीटोन में भी होता है और हमारे पास में एस्टर में भी होता है। तो एक तरह से ऐसा कह सकते हैं ना कि एल्डिहाइड, कीटोन और एस्टर दोनों तरह के ट्रांजिशन दिखा सकते हैं। कौन-कौन से? पाई से पाई स्टार भी दिखा सकते हैं और एन से पाई स्टार भी दिखा सकते हैं। तो ये बात हुई हमारे क्लियर। हमने देख लिया हमारे पास में जो excitation थे, जो एनर्जी थी, जो हमारे पास में excitation हो सकता था इलेक्ट्रॉन का, और किन मॉलिक्यूल में कौन सा excitation, excitation होता है, ये भी हमें पता लग गया। तो मुझे लगता है कि ये यहाँ पर आपको बिल्कुल क्लियर हो चुका है, हमें बिल्कुल अच्छे से पता लग गया सब कुछ। बातें करेंगे हम आगे। मेन इंपॉर्टेंट जो चीज़ है इसमें आपके सामने लिखी हुई है, आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। ये लीजिए, मैंने थोड़ा सा आपके सामने सेट कर दिया इसको, स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए। और बात करते हैं अगले थर्ड वीडियो में, जिसमें रहेगा हमारे पास में फेट ऑफ एक्साइटेड स्टेट, है ना। इलेक्ट्रॉन जो हमारे पास में उत्तेजित हो जाता है, फिर उत्तेजित होने के बाद में उसके साथ में क्या होता है, वो क्या करता है, कहाँ जाता है, क्या होता है उसके साथ में, तो हम पूरा डिस्कस करेंगे अच्छे से। ओके, तो इस चीज़ को आप याद रखिएगा, पूरे मैटर को आप ध्यान रखिएगा। मिलेंगे हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए वही थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड अरे थैंक यू तो बोलने दे भाई, थैंक यू। ओके, सो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक पढ़ते रहिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, गर्मी बहुत है। Thank you.